नमस्कार दोस्तों हमारे चनल के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों कई बार कमेंट के मादम से हमसे सवाल किया जाता है कि घर के अंदर छेपकली का होना सुब होता है या असुब होता है घर के अंदर छेपकली होती है तो हम क्या करें छेपकली हमारे माथे पर घिर जाती है तो क्या संकित देती हैं तो दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के बारे में सब कुछ जो आप जानना चाते हैं तो आगे बढ़ने से पहले आप से निवेजन है कि वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों वैसे तो देखा जाए या घर के पूजा घर के अदर दिख जाएं तो समझ जाएगे कि आपकी किस्मत समख जाएगी और आपके घर परिवार के अंदर किसी भी परकार की कमी नहीं आती है तो दोस्तों बात करते हैं उससे जुड़े उपाय और संकेत जिसके माद्यम से आप अपने बारे में सब कुछ जान सकते हैं दोस्तों अगर कुछ चिपक लिए जुड़े के अंदर आपको सम्मंद बनाते हुए दिखाई देती है तो इसका मतलब है आपके घर परिवार के अंदर कोई नया समाचार या कोई नया संकेत आने वाला है जिस बात को आप लंबे समय चे सुनना चाह रहते वह आपका कार्य पूरा होगा और नए घर के अंदर नई अच्छी सुरुआत देखने को मिल जाएगे या अब आने वाले आपके जिवन के अंदर नये समाचार आपको सुनने को मिलेंगे इसी तरह दोस्तों अगर कोई चिपकली अगर आप कहीं किसी विसीस कार्य है तुझा रहे होते हैं और कुछ चिपकली आपको आपके घर की चछत आदी पर या अपने घर के मुखे द्वार पर या आपका रास्ता कारते हुए निकल जाती है तो इसका मतलब है कि वह कार्य आपका निश्चीत दोर पर पूरा होगा और उस कार्य के अंदर आपको सफलता मिले ही दोस्तों कई बार क्या होता है कि आपके माथे पर हाथ पेर आदी पर छिपकली घिर जाती है तो इसका क्या सक्कीत होता है दोस्तों अगर आपके माथे पर छिपकली का घिरना इसका मतलब है कि आपको आने वाले समय के अंदर धन की प्राप्ति होगी आप अपने कारिय में लगे रहे निश्ची तोर पर उस कारिय के अंदर आपको सफलता मिल जाएगी इसी तरह दोस्तों दाएं हाथ पर छिपकली का घिरना थोड़ा सा असुमाना जाता है इसे आपके स्वास्ति विकार के रूप में देखा जाता है और हो सकता है अगर आपके घर के अंदर किसी परकार की कोई शमिश्या है आए और इसी तरह दोस्तों अगर छिपकली आपके बाएं हाथ पर खिर जाती है तो इसका मतलब है कि आपको अंसिक धनलाप राप्त होगा हो सकता है कि कोई व्यक्ती जिसने आपका ही पैसा लिया है और वहाँ आपको वापस देने के लिए आपके पास आ जाएगा इसी तरह दोस्तों आप अपने घर के अंदर साप सफाई करते हैं या पिर नए घर के अंदर सुरुआत करते हैं और वहाँ पर कोई मर्थ छिपकली दिखाई दे जाती है छिपकली का मरा हुआ वहाँ पर पाया जाता है तो इसका मतलब है दोस्तों आपके आने वाले जिव कग दे और उसके बाद जमीन में गड़ा खोद कर आपको उसे तुरंत दबा देना चाहिए ताकि किसी भी परकार की विपद्दा से आपको बचे रहे और आपके घर परिवार के अंदर किसी भी परकार की कोई विपद्दा नहीं आए इसी तरह दोस्तों आपने कई बार पूट जाती है तो आपको घर बराने की आश्रक्ता नहीं है वह उनकी एक जीन की अपने आपकी किरिया रहती है उनके मादियम से उनकी पूँच वापस आ जाती है इसमें आपको किसी परकार का कोई पाप नहीं लगता है इसी तरह दोस्तों आपके घर के जाड़ू पर च घटना होने का संकेत माना जाता है लेकिं दोस्तों वह जो भी घटना होती है वह आपके भले के लिए और आपके अच्छे के लिए होती है इससे आपको घबराने की अश्रक्ता नहीं है जो समाचार आप सुनना चाहते थे या जो धनलाब आप चाहते थे उसका समय आच्छ का होता है इसी वज़े से वह घटनाएं आपके साथ होती है दोस्तों इस बात का जरूर ध्यार रखना चाहिए अगर आपके द्वारा जान बुचकर या अंजाने में रास्ते में या घर के अंदर ही छिपकले मर जाती है तो दोस्तों तुरन परवाव से थन की दिवी लक्ष है इसी तरह दोस्तों छिपकली का आपके पैरों पर घिर जाना या छिपकली का आपके उपर पैसा आदी कर देना इसे दोस्तों थोड़ा सा गलत संकीत माना जाता है इसका मतलब है आने वाले समय के अंदर आपको कोई बुरा समाचार सुनने को मिल सकता है जो आप नहीं च प्ठाइब।